दोस्तों टीवीएस की एक न्यू 125 सीसी की बाइक आ रही है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, कंपनी के साइड से अभी तक ये क्लियर नहीं किया गया है कि ये बाइक कौन सी है और इसका क्या नाम होने वाला है। बट मीडिया रिपोर्ट की माने तो टीवीएस की ये न्यू Apache RTR 125 बोल रहे हैं, तो कुछ बोल रहे हैं कि ये टीवीएस की आने वाली fiero 125 है और कुछ का मानना ये भी है कि ये टीवीएस की रोनिन हो सकती है। तो मैं आपको वीडियो के थ्रू ही बताने की कोशिश करूंगा कि ऐसा क्यों माना जा रहा है। पहली चीज़ जो कि यहाँ पे आप क्लिप देख सकते हैं, जो कि ओल्ड वाले fiero के टाइम का लगता है और यहाँ पे बाइक देखने में भी कम्यूटर बाइक लग रही है, तो यहाँ से इसका लुक fiero के जैसा दिखाई देता है। उसके बाद अगर थोड़ा और आगे क्लिप देखते हैं तो यहाँ पे आपको TVS apache का रेस वाला घोड़ा दिखाई देता है और पेट्रोल काउल जो है वो टीवीएस की apache जैसा ही देखने में लगता है। तो यहाँ पे ये apache 125 लगता है। उसके बाद जो लोग रोनिन सोच रहे हैं वो हेडलाइट के न्यू लुक और वीडियो में न्यू आर लोगो का डिज़ाइन देख के बोल रहे हैं, क्योंकि अगर Apache RTR होती तो उसका जो अलग ही डिज़ाइन है RTR का, वो अलग ही डिज़ाइन है, बट यहाँ पे रोनिन का न्यू लोगो का अलग ही डिज़ाइन है। तो यहाँ पे इन तीनों में से क्या होने वाला है, तो देखिए यहाँ पे रियल में क्या होगा अभी तक तो कंपनी ने ये हिंट्स नहीं किया है, बट ओरिजिनल क्या होने वाला है ये तो कंपनी ही बताएगी। बट मेरे ख्याल से यहाँ पे इन तीनों में से कोई एक हो सकता है या फिर कुछ न्यू ही इंट्रोड्यूस करवाएगी टीवीएस। इंडियन मार्केट में टीवीएस की 125 सीसी की रेंज में तो आपको स्कूटर काफ़ी सारे देखने को मिल जाता है, बट वहीं अगर 125 सीसी की स्कूटर के बारे में बात करें तो फिलहाल टीवीएस के पास अभी ऑप्शन नहीं था और इंडिया में 125 सीसी की बाइक सबसे ज़्यादा बिकती है और काफ़ी लोग इस सेगमेंट को लेना पसंद करते हैं, क्योंकि ये सेगमेंट की जो बाइक होती है उसका जो प्राइस वो ठीक ठाक बैठ जाती है। टीवीएस ने अभी अपनी इसी 125 सीसी सेगमेंट को मजबूत करने के लिए इस न्यू बाइक को लॉन्च कर रही है। अभी मार्केट में 125 सीसी की रेंज में आपको होंडा की एस पी 125, हीरो की न्यू ग्लैमर एक्सटेक और बजाज की पल्सर 125 सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक और बेस्ट बाइक है, जिसमें सबसे ज़्यादा फीचर आपको हीरो ग्लैमर 125 एक्सटेक में देखने को मिलता है। बट जो अभी TVS 125 सीसी की न्यू बाइक लॉन्च कर रही है उसमें आपको इन तीनों बाइकों के मुकाबले सबसे ज़्यादा फीचर और लुक और बेस्ट डिज़ाइन देखने को मिलने वाला है। वहीं इसके फीचर के बारे में बात करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि इस बाइक को 16 सितंबर के दिन लॉन्च किया जाने वाला है। वहीं इसका टाइमिंग भी आउट कर दिया गया है। मैं आपको बता दूं कि 16 सितंबर के दिन सुबह 11 बजे इसको लॉन्च किया जाएगा। तो इसका लाइव लॉन्च इवेंट वाला वीडियो मेरे चैनल पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप इंटरेस्ट है इस बाइक को लाइव लॉन्च में देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर 11 बजे विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे इसका लाइव लॉन्च वाला इवेंट मेरे चैनल पे चलता रहेगा। हाँ दोस्तों, और एक बात जहाँ तक मुझे लगता है टीवीएस दो न्यू बाइक को लॉन्च करेगी, क्योंकि आप ये क्लिप देख सकते हैं यहाँ पे स्प्लिट सीट दिखाया गया है और नेक्स्ट क्लिप में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे फुल लेंथ वाला सिंगल पीस सीट दिखाया गया है। फ्रंट में आपको फेस लुक वाला हेडलाइट देखने को मिल रहा है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों साइड में आँख का लुक और नीचे में मुंह का लुक दिया गया है।
जिससे ओवरऑल जो इसका फाइनल लुक है वो फेस का निकल के आ रहा है। वहीं इसमें दो सेपरेट एलईडी डीआरएल दिया गया है, मतलब फुली एलईडी हेडलाइट दिया गया है और बैक साइड में एलईडी टेल लाइट दिया गया है। यहाँ पे आप टेल लाइट का जो डिज़ाइन है वो आरटीआर सीरीज से अलग देख सकते हैं, अलग बनाया गया है। ठीक इसके नीचे ही सीट खोलने के लिए एक लॉक भी दिया गया है, जहाँ से आप चाबी लगा के इसके सीट को खोल सकते हैं। वहीं इसके चारों इंडिकेटर में आपको येलो कलर का हेलोजन बल्ब देखने को मिल जाएगा। मुझे तो इसका जो फ्रंट का हेडलाइट का लुक है वो जादू की तरह लग रहा है। नेक्स्ट बात करें तो इसके जो इंस्ट्रूमेंट कंसोल है उसके आगे कोई सा भी वाइजर नहीं है। इसमें आपको fully digital colour TFT instrument console देखने को मिल जाता है, जो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, क्योंकि इसमें अलग अलग इन्फॉर्मेशन के लिए अलग अलग रंग बिरंग कलर का यूज़ किया गया है, इस्तेमाल किया गया है, जैसे white, red, black, yellow, green, light blue. इससे इसका लुक गजब का लग रहा है। इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में आपको काफ़ी सारे डिटेल्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे RPM, time, fuel indicator, engine light, side stand sensor, temperature, trip meter, indicator light, gear position, speed, mileage, odometer, काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे range, average, eco mode, ABS, navigation, मतलब जितने सारे फीचर होते हैं सारा कुछ आपको इस बाइक में देखने को मिल जाएगा। इसके फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल में आपको सारा चीज़ शो होता हुआ दिख जाएगा। मेरे आइडिया से इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और मोबाइल कनेक्टिविटी तो मिलेगा ही, साथ ही इसमें टीवीएस की जो न्यू एंटॉर्क 125 रेस एक्सपी को लॉन्च किया गया है उसमें जो फीचर मिलते हैं आपको हो सकता है कि इस बाइक में भी देखने को मिल जाए। राइड मोड वगैरह सारा कुछ आपको इसमें भी देखने को मिल जाए, क्योंकि जो टीवीएस है वो टेक्नोलॉजी के हिसाब में सबसे आगे अभी चल रही है। तो 125 में अगर उन्होंने अपनी स्कूटर में ये फीचर्स दिया है तो मुझे जहाँ तक लगता है कि वो अपनी बाइक में भी 125 सीसी की बाइक में भी वो सारे फीचर इंक्लूड करेंगे। तो आपको इसमें फुल्ली लोडेड फीचर देखने को मिलने वाला है भाई, मतलब ठूस ठूस के कंपनी ने इसमें आपको फीचर दे दिया है कि लो भाई ऐश करो मजे करो। वहीं इंस्ट्रूमेंट कंसोल के ठीक ऊपर आपको टीवीएस का घोड़ा देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको साइड में मोड और सेट का दो स्विच देखने को भी मिल जाते हैं। इंस्ट्रूमेंट कंसोल के ठीक नीचे आपको लॉक दिया गया है, जहाँ से आप चाबी लगा के इस बाइक को ऑन कर सकते हैं और वहीं पे हैंडल के बीचों बीच में आपको टीवीएस लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। ठीक उसके अगर हैंडल बार के राइट साइड में अगर हम चलते हैं तो इसमें आपको इंजन क्यूल स्विच और एक सेल्फ स्टार्ट का दो स्विच आपको राइट साइड में देखने को मिल जाता है। लेफ्ट हैंडल बार के साइड में पाँच switch, high beam, low beam switch, left right indicator switch और हॉर्न का स्विच दिया गया है। साथ ही यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये चार्जिंग पॉइंट हो सकता है और इस बाइक में 99% चार्ज है कि कंपनी यहाँ पे आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट देगी ही। बाकी जो पेट्रोल काउल है उस पर आपको बड़ा सा थ्री में टीवीएस का घोड़ा दिखाई देगा और उसके नीचे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे एफआई का आपको स्टिकर देखने को मिल जाता है। साथ ही इस बाइक में आपको डिस्क ब्रेक और एबीएस भी देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा अगर आप देखें तो सिंगल पीस ग्रेवरेल दिया गया है और बैक साइड में दो येलो कलर का आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। और वहीं अगर ये रिफ्लेक्टर के बारे में बात करें तो फ्रंट में भी आपको ये चीज़ें देखने को मिलने वाली है। साइड व्यू मिरर अगर आप देखते हैं तो टीवीएस की अपाचे की तरह ही इसका साइड व्यू मिरर का लुक दिया गया है। वहीं इस बाइक में आपको चार कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जो कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, येलो, रेड, ब्लू और ब्लैक। यहाँ पे ब्लैक दिखाई नहीं दे रहा है, बट इस वीडियो क्लिप में आप देख सकते हैं कि ब्लैक कलर का दिखाया गया है।
और वैसे भी ब्लैक नॉर्मल कलर होता है और स्टैंडर्ड कलर होता है, तो वो तो होना ही है कि ब्लैक कलर में ये बाइक होने वाली है। तो चार कलर में इस बाइक को लॉन्च किया जाने वाला है और दो वेरिएंट में लॉन्च किया जाने वाला है, जैसा कि पहले मैंने आपको बताया है। वहीं इसके प्राइसिंग के बारे में बात करें तो एक लाख पाँच हज़ार रुपये के अंदर ही इसका एक शोरूम प्राइस होने वाला है। बाकी ये जो मैंने प्राइस बताया है ये एक्सपेक्टेड प्राइस है, इतना अप्रोक्स हो सकता है। बाकी जो ओरिजिनल प्राइस है वो तो कंपनी लॉन्च के बाद ही शेयर करने वाली है, उसके बाद ही हमें पता चलने वाला है। दोस्तों अभी जो मैंने सारा डिटेल्स जो अभी बताया है ये कंपनी की तरफ से अभी पूरा रिबिल्ड इसको नहीं किया गया, थोड़ा सा ही इसको रिबिल्ड किया गया है। तो उसी जानकारी के थ्रू ही मैंने आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन अपडेट किए हैं, शेयर किया है। आगे अगर इसके ऊपर कोई भी अपडेट या न्यूज़ आउट होता है तो उसका मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। सबसे पहले इसका वीडियो या जो भी अपडेट होता है उसको मैं सबसे पहले इंस्टाग्राम पे अपडेट कर देता हूँ, क्योंकि यूट्यूब पे जो मैं वीडियो अपलोड करके डालता हूँ तो उसमें थोड़ा सा वक्त लग जाता है। तो अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं तो कोशिश कर लीजिए कि इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए सबसे पहले वहाँ पे अपडेट पाने के लिए। और ऐसे ही बाइक रिलेटेड न्यूज़ या अपडेट के लिए आप मुझे यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों इस बाइक से रिलेटेड फ़िलहाल यही डिटेल्स अभी सामने आए हुए हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये डिटेल्स और वीडियो पसंद आया होगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नए अपडेट नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए इस वीडियो में मुझे अलविदा दीजिए। तब तक के लिए आप राइड विद बाइक कीजिए।